Hello everyone, welcome to A A online solution. स्वागत आप सभी को मेरे चैनल पे। तो आज हम आपके लिए क्लास टेंथ का इम्पोर्टेंट चैप्टर जिसको बोलते हैं विद्युत, इससे बहुत ही इम्पोर्टेंट 40 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लाया हूं और ये वीडियो फर्स्ट होगा। यानी कि मेरा कहने का मतलब ये है कि विद्युत का जो लेसन है उस लेसन से कम से कम 80 प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है। तो मैं आपको इस वीडियो में 40 क्वेश्चन बताऊंगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। हालांकि पढ़ना तो इंपॉर्टेंट है, लेकिन अभी आपको सारा सवाल पढ़ने की ज़रूरत है, ठीक है। तो मैं आपको 40 सवाल इंपॉर्टेंट बताने वाला हूं। आप लोग को अगर आंसर पता है तो नीचे कमेंट करेंगे और नहीं पता है तो देखिए। तो हमारा लेसन है विद्युत, जिसको इलेक्ट्रिक बोलते हैं ना, इलेक्ट्रिक जिसको बोलते हैं। ओके, तो आइए सवाल नंबर फर्स्ट करो। देखिए सवाल नंबर फर्स्ट क्या बोलता है। सबसे पहला सवाल है कि विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है। यानी कि विद्युत लेसन से एक एक क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बना बताएंगे आपको, एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं छूटेगा, है ना, मेरा उम्मीद है ये, ठीक है। विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या था? वोल्ट, ओम, एम्पियर, कुलाम। तो विद्युत आवेश का एसआई मात्रक होता है, ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा, ऑप्शन डी कुलाम। विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है? कुलाम होता है। ओके, तो ऑप्शन इसका डी राइट हो गया, है ना। यानी कि विद्युत आवेश का मात्रा क्या है? कुलाम है। नेक्स्ट सवाल आपका सेकंड है, एक वोल्ट कहलाता है। एक वोल्ट क्या कहलाता है? ऑप्शन है एक जूल बटे सेकंड, एक जूल बटा कुलाम, एक जूल बटा एम्पियर, इनमें से कोई नहीं। तो एक वोल्ट क्या कहलाता है? फाइव का आंसर होगा ऑप्शन बी, एक जूल, इसको ऐसे लिख सकते हैं, एक जूल बाई सी कुलाम, ठीक है। इसको एक वोल्ट भी कहा जाता है। ऑप्शन हमारा बी सही होगा। नेक्स्ट तीसरा सवाल है, आमीटर को आमीटर में विद्युत परिपथ में कैसे जोड़ा, यानी कि आमीटर को होगा, आमीटर को विद्युत परिपथ में कैसे जोड़ा जाता है? श्रेणी क्रम में, समांतर क्रम में, दोनों में, या कोई नहीं। तो आमीटर को विद्युत परिपथ में जोड़ा जाता है किस क्रम में? ऑप्शन हमारा ए होगा, श्रेणी क्रम में, ठीक है। ऑप्शन इसका ए होगा, श्रेणी क्रम, जिसको सीरीज बोलते हैं ना, श्रेणी क्रम में आमीटर को जोड़ा जाता है, याद रहेगा। ओके, नेक्स्ट सवाल आपका है, वन बाय वन करके आंसर आप लोग देंगे अगर आपको आंसर याद है तो। किस उपकरण में धन और ऋण यानी कि प्लस और माइनस का चिन्ह नहीं होता है? ठीक है, किस उपकरण में प्लस और माइनस का चिन्ह नहीं होता है? आमीटर में, वोल्टमीटर में, कुंडली में या विद्युत सेल में। तो आमीटर में तो होता ही है, और वोल्टमीटर में भी होता है, और विद्युत सेल में भी होता है, लेकिन कुंडली में धन और ऋण का चिन्ह नहीं होता, यानी कि आंसर हमारा क्या होगा इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पांचवा सवाल है जी, ओम का नियम, यानी कि इसमें से कौन है जो ओम का नियम को बताता है?
ठीक है, यानी कि फाइव का आंसर क्या होगा? तो आपको अगर ओम का नियम याद है तो आप आराम से बता बता सकते हैं कि V बराबर क्या होता है, आई आर होता है ना, V बराबर आई आर होता है ओम का नियम, इसलिए आंसर क्या होगा आपका बी यहाँ पर राइट होगा। अब देखो V बराबर आई आर हो गया, अब इस फॉर्मूला से और फॉर्मूला बन सकता है, आई बराबर क्या लिख सकते हैं, V बटा आर भी लिख सकते हैं, और आर बराबर क्या लिख सकते हैं, V बटा आई भी लिख सकते हैं। तो ये भी रहेगा तो ओम के नियम में भी ये भी आंसर आ जाएगा, ठीक है। लेकिन फिलहाल आपको देखें यहाँ पे इस रूप में कोई मैच नहीं कर रहा, वन आई बराबर भी बाई आर भी नहीं आ रहा, आर बराबर भी बाई आई नहीं आ रहा। अगर ये भी रहेगा तो ये भी ओम के नियम ही में है आएगा, क्योंकि इसी से बनाइए, ठीक है। ओके, नेक्स्ट सिक्स नंबर सवाल है, विद्युत धारा, विद्युत धारा की प्रबलता का एसआई मात्रा क्या है? विद्युत धारा की प्रबलता का एसआई मात्रा क्या है? एम्पियर, वोल्ट, ओम, जूल। विद्युत धारा की प्रबलता का एसआई मात्रक क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा एम्पियर, यानी कि विद्युत धारा का जो मात्रक है, विद्युत धारा की प्रबलता वो सेम है, वो आपको भटकाने के लिए ऐसा लिखता है, विद्युत धारा बोले या विद्युत धारा की प्रबलता बोले, बात बराबर है। उसका ऐसा मात्रक क्या होता है? एम्पियर, जिसको हम लोग ए से डिनोट करते हैं, एम्पियर को ए से डिनोट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका सवाल है सेवन सवाल, धारा मापने के यंत्र को क्या कहते हैं? यानी कि धारा कौन सा मशीन यहाँ पर है जिससे धारा मापा जाता है, ठीक है, कौन ऐसा मशीन यहाँ पे जिससे धारा मापा जाता है? तो सेवन का आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि आ मीटर है जिससे धारा मापा जाता है। समझ आ गया, ऑप्शन ए होगा। अच्छा, वोल्ट मीटर है, ये दो बिंदुओं के बीच की दूरी को मापता है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल आपका है, इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है और ये सवाल एग्जाम में बहुत बार आता है, कंफ्यूजन वाला सवाल है, हर लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसका आंसर क्या हो सकता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है? तो इलेक्ट्रॉन पे होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, ठीक है, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. तो फिलहाल ऑप्शन हमारा यहाँ पे देखो सी और डी दोनों में लिखा हुआ है ना, तो आपका दोनों आंसर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में देखा जाए तो सी भी है और डी भी है, तो इसलिए आंसर, आंसर हमारा क्या होगा, डी हो जाएगा, सी और डी दोनों आंसर हो जाएगा। यहाँ पे मिस्टेक हो गया था लिखने में, लेकिन देखिए one point six into ten to the power minus nineteen coulomb दोनों सेम मिल रहा है तो ऑप्शन सेम होगा। तो फिलहाल याद कर लीजिए आप कि इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है, तो ये आंसर आपका है वन पॉइंट सिक्स गुना दस पर पावर उन्नीस माइनस में कुलाम। नेक्स्ट आपका नौवां सवाल है, नौवां सवाल है प्रतिरोध का एसआई मात्रा क्या है? बहुत बार एग्जाम में आता है ये सवाल, प्रतिरोध का एसआई मात्रा क्या है? कुलाम, एम्पियर, ओम, जूल। प्रतिरोध का एसआई मात्रा क्या है? तो प्रतिरोध का एसआई मात्रा का ऑप्शन सी, आपको पता है प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होता है, ठीक है। अगर पता है आप लोग को इसका आंसर तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है दसवां सवाल, विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है? विभवांतर का ओम, कुलम्ब, वोल्ट या एम्पियर। ओके, ओम, कुलम्ब या वोल्ट या एम्पियर। तो विभवांतर का एसआई मात्रक होता है ऑप्शन हमारा क्या होगा, इसका सी राइट होगा, वोल्ट। विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है? सी होता है, ओम होता है, वोल्ट होता है। और ओम तो अभी पढ़े विद्युत धारा प्रतिरोध का मात्रक है, और कुलाम आवेश का मात्रक है, और एम्पियर विद्युत धारा का मात्रक है। तो जितना सारा मात्रक वाला सवाल है काफ़ी भी भी आई है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो उसको जरूर आप लोग याद कर लीजिएगा। हालांकि यहाँ पे सारा आपको सवाल यहाँ पे देखने को मिलेगा। नेक्स्ट ग्यारहवां सवाल है, विशिष्ट प्रतिरोध का ऐसा मात्रक क्या होता है। अच्छा, विशिष्ट प्रतिरोध एक आता है प्रतिरोध, लेकिन एक विशिष्ट प्रतिरोध होता है, एक तो प्रतिरोधकता भी आता है, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पे देखिए विशिष्ट प्रतिरोध का ऐसा मात्रक क्या होता है, ऑप्शन है ओम मीटर, ओम प्रति मीटर, वोल्ट प्रति मीटर, इनमें से कोई नहीं। विशिष्ट प्रतिरोध का ऐसा मात्रक होता है ओम मीटर, क्या होगा, ओम मीटर। ऑप्शन हमारा ए करेक्ट होगा। अब यहाँ पे देखिए कैसे लिखा हुआ, ओम डैश देके मीटर लिखा हुआ है, बाई जब रहेगा वो नहीं आंसर होगा, ठीक है। ओम मीटर यानी कि ओम ऐसे रहेगा और डैश देके मीटर लिखा रहेगा, ठीक है, ओम मीटर, यानी कि आंसर हमारा सी होगा। तो इस तरह से याद करते जाओ, है ना। नेक्स्ट है विद्युत शक्ति का ऐसा मात्रा क्या है, विद्युत शक्ति का यानी कि पावर जिसको बोलते हैं, न्यूटन, वोल्ट, वाट, जूल। बहुत ही इजी सवाल है और बहुत हल्का सवाल है। विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या है, तो इसका राइट आंसर हो क्या होगा, वाट। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा वाट, जिसको डब्ल्यू ए टी टी भी लिखते हैं, वाट, है ना। विद्युत शक्ति का ऐसा मात्रक क्या है, वाट है। और आप तो यहाँ पढ़ चुके हैं न्यूटन, ये तो कार्य का ऐसा मात्रक है न्यूटन। वोल्ट अभी मैं बताया, वोल्ट विभवांतर का है, जूल है, कार्य का भी मात्रक जूल हो, जूल होता है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट तेरह नंबर सवाल देखो, एक कुलाम होता है, एक कुलाम होता है, एक कुलाम किसके बराबर होता है, ये बोल रहा है एक जूल गुना एक एम्पियर, एक एम्पियर गुना एक सेकेंड, एक एम्पियर गुना एक सेकेंड, अच्छा एक एम्पियर बाई है एक सेकेंड और एक जूल बाई वन सेकेंड। तो इसका तेरह का आंसर क्या होगा, एक कुलाम, तो इसका करेक्ट आंसर होगा एक एम्पियर बाई एक सेकेंड, एक एम्पियर बाई एक सेकेंड। ऑप्शन हमारा बी इसका राइट होगा, यानी कि एक एम्पियर बाई एक सेकेंड। इस तरह से आप इसको लिख सकते हैं। ऑप्शन क्या होगा, बी राइट होगा। नेक्स्ट चौथा सवाल है, किलोवाट घंटा मात्रक है। मैं बताता हूँ physics का सबसे इंपॉर्टेंट अगर चैप्टर है तो विद्युत और विद्युत धारा की एक आता है, एक लेसन है विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव, ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और अब जब क्वेश्चन को जब हार्ड करना होता है एग्जाम में, एग्जामिनर को चाहता है कि क्वेश्चन हार्ड करें तो यही लेसन से क्वेश्चन ज़्यादा डालता है, ठीक है, न्यूमेरिकल दे दे या इस तरह से दे दे। तो याद रखिएगा इस सवाल, इस तरह के सवाल को आपको बहुत अच्छे से तरीके से मेहनत करना पड़ेगा। किलोवाट मात्रा किसका है, विद्युत शक्ति का, विद्युत ऊर्जा का, धारा का, या इनमें से कोई नहीं। किलोवाट किसका मात्रक है, तो ऑप्शन होगा विद्युत ऊर्जा का। क्या होगा, विद्युत ऊर्जा का जो मात्रक है वो है किलोवाट। विद्युत शक्ति का नहीं, विद्युत ऊर्जा एनर्जी, जो बिजली का जो बिल होता आता है ना वो किलोवाट में आता है, के डब्ल्यू एच लिखते हैं इसको, ठीक है। तो वो विद्युत ऊर्जा लिखेंगे, विद्युत शक्ति नहीं लिखेंगे, विद्युत ऊर्जा का याद रखेंगे। ओके, नेक्स्ट सवाल पंद्रह नंबर सवाल है, एक मिनट, पंद्रह सवाल देखिए, एक विद्युत एक विद्युत यूनिट किसके बराबर होता है? एक विद्युत यूनिट यानी कि जो घर में जो बिजली चेक करने आता है तो वो जो बिजली जो मीटर में जो बिल उठता है ये यूनिट के हिसाब से उठता है, एक यूनिट, दो यूनिट, तीन यूनिट, इस तरह से। तो एक यूनिट में कितना किलोवाट हो या किसके बराबर, जो ऑप्शन दिया हुआ है, एक विद्युत यूनिट किसके बराबर होता है? एक वाट घंटा के, या एक किलोवाट घंटा का, या एक जूल का, या 4.2 जूल का। तो ये होता है एक किलोवाट घंटा, ठीक है, एक किलोवाट घंटा, ठीक है, इसके बराबर होता है एक यूनिट, ठीक है, एक यूनिट होता है। ओके, नेक्स्ट सवाल पढ़ें। तो नेक्स्ट सवाल है यहाँ पे देखिए कि जब हमारा शरीर गीला होता है तो प्रतिरोध कितना होता है? जब हमारा शरीर गीला होता है यानी कि बदन जब हमारा भींगा होता है पानी से, तो उसका प्रतिरोध कितना होता है? पचास से सौ ओम, एक सौ से डेढ़ सौ ओम, या एक सौ पचास से दो सौ ओम, या दो सौ से तीन सौ ओम। तो सोलह का जो सही आंसर होगा ऑप्शन हमारा डी होगा राइट, दो सौ से तीन सौ ओम होता है, ठीक है, दो सौ से तीन सौ ओम होता है। ओके, नेक्स्ट सवाल आपका है, मानव शरीर का प्रतिरोध कितना होता है? यानी कि मानव शरीर का जो नॉर्मली जो प्रतिरोध होता है वो कितना होता है? लेकिन जब भींग जाता है तो करंट देखते हैं आप, जब बॉडी सूखा रहता है तो कम करंट मारता है, लेकिन जब आप बॉडी आपका भींग जाएगा तो करंट मारने की संभावना बढ़ जाती है। तो इसका मतलब है कि प्रतिरोध कम गया, वही बोला गीला शरीर में 200 से लेकर 300 तक ओम होता है, लेकिन एक जो मानव शरीर होता है उसका प्रतिरोध कितना होता है? यानी कि सूखा शरीर बोलो, मानव शरीर मतलब सूखा शरीर, सूखा शरीर ये मत समझ लो कि जो सूखा आदमी है वो नहीं, मतलब जो नॉर्मली बिना भींगे हुए जो शरीर उसका बोल रहा है। प्रतिरोध कितना होता है? तीन हज़ार ओम, दो हज़ार ओम, पच्चीस सौ, पच्चीस हज़ार ओम, सॉरी बीस हज़ार ओम, पच्चीस हज़ार ओम और सत्ताईस हज़ार ओम। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन हमारा होगा तीस हज़ार ओम। तीस हज़ार ओम कितना होगा? तीस हज़ार ओम मानव शरीर का प्रतिरोध होता है। ऑप्शन हमारा ए इसका राइट होगा। नेक्स्ट सवाल देखिए क्या बोलता है जी कि परिपथ की सुरक्षा के लिए, परिपथ मतलब क्या होता है? बिजली का जो इससे गुजरता है, जिस वायर होता है, समझ लो वायर है, है ना, परिपथ मतलब क्या वो वायर है, उसकी सुरक्षा के लिए किस यूनि युक्ति का, युक्ति मतलब मशीन का उपयोग करते हैं? विद्युत फ्यूज का, आमीटर का, वोल्ट मीटर का, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा विद्युत फ्यूज का। जाहिर सी बात है हम लोग फ्यूज का इस्तेमाल करते हैं, जो बोर्ड में फ्यूज लगा रहता है, स्विच के पास एक फ्यूज रहता है, है ना, वो फ्यूज उड़ेगा लेकिन और सभी सारा क्या जितना सामान रहेगा, टीवी, फ्रिज, एसी वगैरह सब बच जाएगा। तो फ्यूज उड़ के सभी सामान को बचा लेगा, इसलिए बोलता है विद्युत परि परिपथ की सुरक्षा के लिए, यानी कि उसका वायर खराब ना हो, उड़े नहीं, उसके लिए क्या यूज करते हैं हम लोग? विद्युत फ्यूज यूज करते हैं। नेक्स्ट है नाइक्रोम में कौन से तत्व होते हैं? बहुत ही अच्छा सवाल है कि नाइक्रोम में कौन से तत्व होते हैं? निकेल और क्रोमियम, नाइट्रोजन और कार्बन, निकेल और कार्बन, नाइलॉन और क्रोमियम।
तो इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन होगा निकेल और क्रोमियम। क्या होता है? निकेल और क्रोमियम होता है नाइक्रोम में, है ना। ऑप्शन ए याद रखेंगे, निको निकेल और क्रोमियम जो है नाइकेल होता है, नाइक्रोम होता है। यानी कि नाइक्रोम एक मिश्र धातु हो गया है, नाइक्रोम क्या हो गया? मिश्र धातु हो गया, जो निकेल और क्रोमियम के से मिलकर के बना है। नेक्स्ट सवाल ये देखिए, टंगस्टन धातु के गलनांक कितना होता है? टंगस्टन जो बल्ब में इस्तेमाल करते हैं ना, जो विद्युत बल्ब में जो लगा रहता है, पीला वाला जो बल्ब देखे होंगे, अभी तो आजकल तो व्हाइट वाला बल्ब ज़्यादा चलता है, पीला वाला बल्ब जो पहले जो घर में लगता था उसमें इस तरह से बना रहता था जिससे लाइट निकलता था, तो वो टंगस्टन था। तो टंगस्टन जो बना होता है विद्युत धातु के गलनांक कितना होता है, कितना पावर में, कितना डिग्री सेल्सियस में वो गल जाएगा, है ना। 2000 डिग्री सेल्सियस, 2500 डिग्री सेल्सियस, 3000 डिग्री सेल्सियस या 4000 डिग्री सेल्सियस। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा, है ना, 3000 डिग्री सेल्सियस। ऑप्शन के हिसाब से देखा जाए तो 3000, ऐसे तो देता है 3500 के आसपास देता है, ठीक है। तो याद रखेंगे 3000 के आसपास ये इसका जो है गलनांक होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, विद्युत बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत ईजी वाला सवाल है कि विद्युत बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है? निष्क्रिय गैस, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन या कोई नहीं। तो विद्युत बल्ब में जो गैस भरी जाती है वो भरी जाती है निष्क्रिय गैस। कौन गैस भरी जाती है? निष्क्रिय गैस। ऑप्शन हमारा क्या होगा? ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा जी, ठीक है। अब निष्क्रिय गैस में कौन कौन निष्क्रिय गैस हो गया? हीलियम हो गया, जिनोन हो गया, रेडॉन हो गया, आर्गन हो गया। आर्गन ही ज़्यादा करके भरा जाता है ना। और ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे सवाल देखो, बाईसवां सवाल, विद्युत बल्ब किस धातु का बना होता है? विद्युत जो बल्ब होता है वो किस धातु का बना होता है? तांबा, लोहा, प्लास्टिक, कांच। तो ये तो बहुत ही इजी सा सवाल यहाँ पर आ गया है जी। तो इस सवाल में किसी को गलती तो नहीं होना चाहिए। विद्युत जो बल्ब देखते हैं, ये एक तो बल्ब अभी जो चल रहा चल रहा प्लास्टिक वाला ये नहीं है ना, ये प्लास्टिक वाला चल रहा है इसको नहीं विद्युत बल्ब बोला गया। जो अभी व्हाइट वाला जो बल्ब आ रहा वो नहीं, वो कांच वाले के बारे में बोल रहा, कांच वाला विद्युत बल्ब जो बना था वो कांच के धातु से बनता है, ठीक है। ऑप्शन क्या होगा? डी यहाँ पर राइट होगा। हालांकि आजकल देखा जाए अगर ऑप्शन में कांच ना रहे, कुछ और लकड़ी वगैरह दे दे तो फिर आप प्लास्टिक टिक आउट करना, क्योंकि विद्युत बल्ब अभी जो आ रहा है बिजली वाला बल्ब है जो व्हाइट वाला जिसको एलईडी बोलते हैं, तो प्लास्टिक ही तो ऊपर बनाता लगा हुआ है। लेकिन विद्युत बल्ब ऑप्शन अगर रहे कांच तो कांच ही आंसर सही होगा। नेक्स्ट है, एक जूल एक जूल प्रति सेकेंड कार्य करने की दर को क्या कहते हैं? कार्य करने की दर को क्या कहते हैं? एक वाट कहते हैं, एक जूल कहते हैं, एक कुलाम कहते हैं, इनमें से कोई नहीं। एक जूल प्रति सेकंड यानी कि वन जूल प्रति सेकंड ये बोल रहा हूँ, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला भी आपको याद रखना पड़ेगा, इसको बोलते हैं वाट। क्या बोलते हैं? वाट। ऑप्शन हमारा ए होगा। एक जूल प्रति सेकंड कार्य करने की जो दर होगा उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं वाट।
नेक्स्ट आपका सवाल है, एक जूल और एक सेकेंड के अनुपात को क्या कहते हैं? एक जूल और एक सेकेंड को अनुपात को क्या कहते हैं? एक वी, एक सी, एक एम, एक डब्ल्यू, ठीक है। तो ये इसका जो करेक्ट आंसर होगा एक डब्ल्यू, एक वाट। अभी तो पढ़े थे एक जूल और एक सेकंड के अनुपात, यानी कि वही तो हुआ एक जूल और एक सेकंड, ये अनुपाती है। बटा को हम क्या लिख सकते हैं? बटा को हम अनुपात भी डाल सकते हैं, तो इसको क्या बोलते हैं? एक वाट। अभी हम पढ़े थे एक वाट कहते हैं। ओके, नेक्स्ट आपका पच्चीसवां सवाल है, एल्यूमिनियम का प्रतिरोध कितना होता है? एल्यूमिनियम का प्रतिरोध कितना होता है ये बताना आपको। तो यहाँ पर देख रहे हैं सारा सेम है, लास्ट में पावर चेंज होया हुआ है ना, पावर चेंज होया तो, तो सब सेम है, याद रखिएगा, लेकिन पावर याद रखिएगा कि पावर कितना होना चाहिए प्लस माइनस में, ठीक है। और ये तो पावर माइनस में ही होता है, लेकिन कितना होता है, तो इसका राइट आपका जो आंसर हो जाएगा वो है, इसका आंसर ऑप्शन हो जाएगा ए राइट। यहाँ पे देखो टू लिखा हुआ था, ठीक है, मैं इसको एट कर दिया हूँ, two point six three into ten to the power minus eight, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा राइट। एक एल्यूमिनियम का प्रतिरोध होता है। चलो नेक्स्ट सवाल आपका देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, छब्बीस नंबर सवाल है। और यहाँ पे देखिए, किस पदार्थ में अति निम्न ताप पर बिना किसी प्रतिरोध के विद्युत धारा का गमन होता है उसे क्या कहते हैं? जिस पदार्थ में, सॉरी, जिस पदार्थ में अति निम्न ताप पर यानी कि बहुत कम हीट पर ही बिना किसी प्रतिरोध के, प्रतिरोध मतलब बिना किसी रुकावट के विद्युत धारा का गमन हो जाता है उसको क्या कहते हैं? अतिचालक, सुचालक, कुचालक। तो ये बहुत सा इजी सा यहाँ पे सवाल आ गया, बिना किसी रुकावट के। क्या इसका आंसर होगा? ऑप्शन होगा अतिचालक। क्या होगा? अतिचालक। बोला गया जिस पदार्थ में अति निम्न ताप पर यानी कि बहुत कम ताप पर बिना किसी रुकावट के विद्युत धारा गमन करती है उसको बोलते हैं अतिचालक। क्या बोलेंगे? अतिचालक। ऑप्शन हमारा ए होगा। निम्न ताप पे बोला ना, निम्न ताप पर, ठीक है, याद रखेंगे, निम्न ताप पे, कम ताप पर ही विद्युत धारा प्रवाहित हो जाएगा। नेक्स्ट है सर्वश्रेष्ठ चालक उदाहरण है। बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही हल्का सा सवाल है, सबसे हल्का सवाल मेरे ख्याल से लगता है ये, और बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सब चालक के मतलब जिससे बिजली प्रवाह होता है, सर्वाधिक या सर्वश्रेष्ठ सबसे ज़्यादा विद्युत धारा प्रवाहित होने वाला तत्व यहाँ पे है वो है चांदी। क्या है? ऑप्शन हमारा सी है होगा। ऑप्शन क्या होगा? सी होगा। तो पहले ज़माने में लोग चांदी का वायर भी इस्तेमाल किया करते थे, और उसके बाद देखा जब बेईमानदारी बढ़ने लगी तो फिर तांबा का वायर इस्तेमाल शुरू कर दिया। जो तांबा है ना, अभी भी घरों में अब तांबा को हम लोग प्राइवेट में घर में लगाते हैं, लेकिन जब बाहर में जो ट्रांसफार्मर में पहले भी तांबा का वायर लगा था, फिर भी इतने ज़्यादा मतलब बदनीयती हो गई थी कि तांबा का वायर भी चोरी होने लगा। फिर क्या किया, एल्यूमिनियम का लगा दिया। लो एल्यूमिनियम को काम करो, एल्यूमिनियम तुम कितना चुराओगे, कोई फ़ायदा नहीं होने वाला, ज़्यादा तो दाम मिलेगा नहीं उसका, है ना, लेकिन बिजली प्रवाह हो रहा, काम चल रहा, तो इसका इसलिए एल्यूमिनियम का इसका इस्तेमाल भी करते हैं। अब देखेंगे बड़े बड़े ट्रांसफार्मर भी एल्यूमिनियम का तार वायर जो लगा रहता है। तो फिलहाल सर्वश्रेष्ठ चालक कौन है? चांदी है।
नेक्स्ट आपका है चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है, चालक का प्रतिरोध किस पर निर्भर करता है? तो क्वेश्चन कुछ इस तरह है, ठीक है, उसमें मिस्टेक था। चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है चालक की लंबाई पर, चालक के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर, चालक की प्रकृति पर। ऑप्शन डी, तो ऑप्शन इसका क्या होगा? डी होगा राइट। चालक के लंबाई पे डिपेंड करता है, यानी कि लंबाई अगर ज़्यादा है तो प्रतिरोध ज़्यादा रहेगा, लंबाई कम है तो प्रतिरोध कम रहेगा, मतलब रुकावट। अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पे, क्षेत्रफल पे डिपेंड करेगा उसका, है ना, यानी कि कितना क्षेत्रफल, अगर पतला तार है, कोई तार पतला है तो रुकावट ज़्यादा रहेगा, कोई तार मोटा है तो रुकावट कम रहेगा, है ना। और चालक की प्रकृति मतलब चालक कैसा है, तांबा का है या एल्युमिनियम का या चांदी का है, चांदी का है तो ज़्यादा अच्छा है, तो डिपेंड सब करता है। ऑप्शन हमारा डी राइट होगा। नेक्स्ट सवाल देखिए, समांतर क्रम, समांतर क्रम में संयोजित प्रतिरोध की संख्या घटने के उपरांत संयोजित प्रतिरोध का कुल प्रतिरोध कितना होता है? तो समांतर क्रम में जब प्रतिरोध करेंगे तो इसका जो संयोजित करने पर जो प्रतिरोध होगा उसका मान क्या होगा, बढ़ेगा या घटेगा समांतर क्रम में? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन हमारा ए होगा, ठीक है, ए इसका राइट होगा, बढ़ता जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका सवाल है, जिस पदार्थ में आवेशों का प्रवाह आसानी से होता है उसको क्या कहते हैं? कुचाल, सुचालक, अचालक, कुचालक। ओके, तो कुचालक हो या अचालक हो, बात एक ही बोलते हैं। तो तीस का आंसर क्या होगा? तीस का यहाँ पर बिल्कुल सा ऑप्शन हमारा होगा सुचालक, क्या होगा? ए राइट आंसर है। चलिए तीस सवाल हो गया, फटाफट करते हैं हम लोग। नेक्स्ट है, जिस विद्युत परिपथ में धारा दोनों दिशाओं में प्रवाहित होती है उसे क्या कहते हैं? जिस विद्युत परिपथ में धाना धारा जो है दोनों दिशाओं में प्रवाहित होती है उसे क्या कहते हैं? एसी यानी कि प्रत्यावर्ती धारा, डीसी यानी कि दिष्ट धारा, या दोनों। तो इसका राइट आंसर होगा एसी। क्या होगा? एसी जी। तो एसी जो है एक ऐसा परिपथ है जो दोनों दिशाओं में धारा पर, प्रवाहित होती है। ऑप्शन हमारा ए राइट होगा। नेक्स्ट सवाल देखिए, वोल्ट मीटर को समांतर क्रम में क्यों जोड़ते हैं? वोल्ट मीटर को जोड़ते हैं समांतर क्रम में, ये भी याद रखिएगा। और ए मीटर को जोड़ते हैं श्रेणी क्रम में। तो वोल्ट मीटर को समांतर क्रम में क्यों जोड़ते हैं? अधिक प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए, कम प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए, अधिक ऊर्जा प्राप्त करने के लिए, या कम ताप प्राप्त करने के लिए। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन हमारा ए, अधिक प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए। यानी कि वोल्ट मीटर को जो समांतर क्रम में जोड़ते हैं वो किस लिए जोड़ते हैं? ताकि प्रतिरोध ज़्यादा हमको मिले, प्रतिरोध अधिक प्राप्त हो। ऑप्शन हमारा ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखो, जिस विद्युत परिपथ में धारा एक ही दिशा में बहती है, जिस विद्युत परिपथ में धारा एक ही दिशा में बहती हो उस परिपथ को क्या कहते हैं? डिश धारा, प्रतिवर्ती धारा या दोनों? तो अभी पढ़े थे इसको जो एसी कहते हैं, इसको क्या कहते हैं? डीसी। तो एसी में पढ़े थे जो दोनों दिशा में धारा बहती है, और डीसी में सिर्फ एक दिशा में धारा बहती है, इसलिए ऑप्शन हमारा क्या होगा? ए। याद रखना ऑप्शन क्या होगा? ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा जी। नेक्स्ट है, आमीटर को श्रेणी क्रम में क्यों जोड़ते हैं? हालांकि समांतर वोल्ट मीटर को समांतर क्रम में जोड़ते हैं तो प्रतिरोध को अधिक करने के लिए, लेकिन आमीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं वो क्यों जोड़ते हैं? तो इसको जोड़ते हैं ऑप्शन देखो, कम ऊर्जा प्राप्त करने के लिए, कम प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए, कम ताप प्राप्त करने के लिए या उच्च प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए। तो आमीटर और वोल्ट मीटर एक दूसरे को उल्टा होता है। आमीटर को यूज करते हैं कम प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए, प्रतिरोध कम करने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं, और वोल्ट मीटर का प्रयोग करते हैं प्रतिरोध बढ़ाने के लिए, अधिक प्रतिरोध करने के लिए, ठीक है। चलो नेक्स्ट पैंतीस सवाल है, वोल्ट मीटर को किस क्रम में जोड़ा जाता है? तो ये तो बहुत ईजी वाला सवाल आ गया, अभी तुरंत हम लोग पढ़ेंगे वोल्ट मीटर को किस क्रम में जोड़ते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए होगा, समांतर क्रम में, है ना जी। ऑप्शन ए इसका राइट होगा। श्रेणी क्रम में तो जोड़ते हैं ए मीटर को, याद रहेगा, समांतर क्रम श्रेणी क्रम, सीरीज बोलते हैं इसको, इसको पैरेलल बोलते हैं। सीरीज के जैसे कि मैं मिसाल दूं सीरीज का, ये देखें शादी वगैरह में जो लाइट लगता है, झालर झालर, उसमें लाइट लगा रहता है, एक लाइट खराब होगा तो सब खराब हो जाएगा, क्योंकि सबका कनेक्शन एक ही जुड़ा हुआ रहता है ऐसे ही, है ना। एक अगर यहाँ पे शॉर्ट लगा तो पूरा जितना लाइट है सब शॉर्ट हो जाएगा। और समांतर क्रम में क्या होता है ना, जो घर में रहता है एक बॉक्स यहाँ लगा हुआ है, एक आ, क्या बोलते हैं बॉक्स यहाँ लगा हुआ है, एक बॉक्स यहाँ पे लगा हुआ है, सब में अलग अलग स्विच लगा रहेगा, है ना, और एक फ्यूज लगा रहता है। यहाँ से वायर गया रूम में, फिर यहाँ से तार निकला इसमें गया, यहाँ फ्यूज लगा रहेगा, यहाँ से अपना अपना रूम में गया, फिर यहाँ से निकल के यहाँ जाएगा, यहाँ से रहेगा वायर, यहाँ से अपना अपना। तो अगर ये बोर्ड में फ्यूज, इस बोर्ड का फ्यूज अगर प्रतिरोध अगर बढ़ता है, अगर विद्युत धारा का मान अगर बढ़ जाता है तो फ्यूज क्या होगा, गल जाएगा। तो फ्यूज गलेगा, लेकिन ये सब सामान क्या हो जाएगा, बच जाएगा, और ये सब बोर्ड को तो कुछ भी बाल बेका भी नहीं होगा, ये सब कुछ भी नहीं होगा ये सब, ठीक है। तो अगर मैं भी अगर इस बोर्ड को कुछ होगा तो क्या होगा, इस यहीं तक रहेगा, दूसरा बोर्ड को टच नहीं करेगा। जहाँ जिसमें होगा, जिसका प्रतिरोध बढ़ेगा, जिसका विद्युत धारा का मान बढ़ेगा, उसी को इफेक्ट करेगा, और वो भी सिर्फ फ्यूज गलेगा, कुछ सामान इफेक्ट नहीं करेगा, ठीक है। तो इसका इसको याद रखेंगे। और जो फ्यूज होता है उसका जो है आ, जल्दी गल जाता है, ठीक है, गलनांक उच्च रहता है, ओके, अब प्रतिरोध उसका कम रहता है। नेक्स्ट, विद्युत विभव कौन सी राशि है? बहुत अच्छा सवाल है, विद्युत विभव कौन सी राशि है, सदिश अदिश दोनों। तो यहाँ पर 36 नंबर सवाल का आंसर क्या होगा, ऑप्शन हमारा हो जाएगा अदिश। विद्युत विभव जो है वो कैसी राशि है, अदिश राशि, ऑप्शन बी इसका राइट होगा। नेक्स्ट है, एक कूलाम्ब आवेश में कितना इलेक्ट्रॉन होता है? एक कूलाम्ब आवेश में, इससे पहले सवाल पढ़े थे एक इलेक्ट्रॉन में कितना आवेश होता है, तो 1.6 point सिक्स इंटू दस पर पावर नाइनटीन माइनस नाइनटीन कूलाम ये था। एक इलेक्ट्रॉन में इतना कूलाम होता है, लेकिन एक कूलाम आवेश में कितना इलेक्ट्रॉन होता है वो आपको बताना है।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन होगा क्या, ए होगा, 6.25 इंटू दस पर पावर अट्ठारह इलेक्ट्रॉन। याद रखना 6.25 इंटू दस पर पावर अट्ठारह इलेक्ट्रॉन, बहुत ही मतलब हार्ड लेवल का सवाल ये है। क्वेश्चन को जब हार्ड करना होता है ना तो ये सब सवाल डालता है और ये सब बहुत स्टूडेंट को याद रहता है, लेकिन कंफ्यूजन भी बहुत होता है। देख रहे हैं ना आप ऑप्शन में देखिए कितना कंफ्यूजन, कहीं कहीं माइनस दे देगा, माइनस में पावर दे देगा तो, तो और खतरनाक हो जाता है। और ये भी काफ़ी खतरनाक है। तो ये एक इलेक्ट्रॉन पर इतना कुलाम रहता है और एक कुलाम पर इतना इलेक्ट्रॉन रहता है, ठीक है। यहाँ पे ई लिखा रहता है इलेक्ट्रॉन, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट आपका अड़तीस सवाल है, धातुओं तथा मिश्र धातुओं की प्रतिरोधकता होती है। धातु और मिश्र धातु की प्रतिरोधकता क्या होती है, कम होती है, अधिक होती है, अत्यंत कम होती है, अत्यंत अधिक होती है। तो इसका आंसर क्या होगा, अत्यंत कम होता है। ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा। धातुओं और मिश्र धातुओं की प्रतिरोधकता, प्रतिरोध अलग है, प्रतिरोध से ही बना प्रतिरोधकता, अत्यंत कम होता है। मतलब प्रतिरोध जाहिर से बात धातु हो गया तो धातु जिससे बिजली पार होता, हाँ जितना भी धातु है सभी से लगभग लगभग जितना सारे धातु देख रहे हैं, लोहा, सोना, चांदी, तांबा, सबसे बिजली पार होगा, है ना। और मिश्र धातु तो इनका प्रतिरोधक जो प्रतिरोधकता जो है कम ही होता है। नेक्स्ट है उनचालीस सवाल है, यहाँ पर देखिए उनचालीस नंबर सवाल आपको ऑप्शन दिखेगा नीचे में। विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रा क्या है? विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रा क्या है? वाट और है आपका आ, एक मिनट, वाट, वाट घंटा, यूनिट, इनमें से कोई नहीं। व्यापारिक नाम बताना है तो ऑप्शन हो जाएगा यूनिट। क्या होगा? यूनिट। व्यापारिक नाम मतलब जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं, जो बिजली <coughs> बिजली विभाग इस्तेमाल करते हैं उसको बोलते हैं व्यापारिक नाम। अब ये आपका लास्ट सवाल पढ़ते हैं। सवाल तो बहुत काफ़ी अभी यहाँ पे बोला था मैं आपको, कम से कम अस्सी सवाल है। ये वीडियो दो पार्ट में बनेगा, तो पहला पार्ट मैं आपको बता रहा हूँ, दूसरा पार्ट आपको कल शाम को होगा। एक माइक्रो एम्पियर विद्युत धारा निम्न से कौन सी है? <clears throat> एक माइक्रो एम्पियर विद्युत धारा निम्न से कौन है? दस पर पावर माइनस चार, दस पर पावर माइनस पाँच, दस पर पावर माइनस छः, दस पर पावर माइनस सेवन। तो एक माइक्रो पावर विद्युत धारा निम्न से कौन है ये बताना है। ओके, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन हमारा सी राइट होगा, बिल्कुल सही। जिसको जिसको याद था चालीस सवाल में कम से कम, अगर मैं मतलब ज़्यादा नहीं, कम से कम अगर तीस सवाल आपको आ गया होगा तो काफ़ी अच्छे हैं। तीस बटा चालीस गुना सौ कितना परसेंट होता है ये देख लो, आ, दो दूना चार, पाँच दूना दस, पाँच तिया पंद्रह, एक सौ पचास बटा दो, यानी कि पचहत्तर परसेंट के आसपास आपका रहेगा अगर तीस सवाल। अगर बीस सवाल सही होता है तो पचास परसेंट। तो आप मुझे कमेंट करके बताओ कि कितना सही बनाएं, ठीक है, कमेंट जरूर करना। और ये आपका जो वीडियो था ये था आपका पार्ट वन, और इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे पार्ट टू पढ़ेंगे कल शाम को, ठीक है। तो जो जो नहीं पढ़े हैं ज़रूर इसको देखिएगा, पूरे सवाल को जो बाद में आए हैं इसको देखेंगे, जो बाद में पढ़ रहे पीछे से पढ़ रहे वो इसको भी देखिएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो यहीं पे लास्ट करता हूँ, मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। इससे पहले मैं आपको बताऊँ कि अगर आप मेरे से जुड़ना चाहते हो तो टेलीग्राम नाम का एप्लीकेशन डाउनलोड करो प्ले स्टोर से, और वहाँ पर सर्च करो ए ए ऑनलाइन solution 2021 लिखना, ठीक है, ए ए Online Solution 2021, वहाँ पे ग्रुप आ जाएगा, उसमें ज्वाइन हो जाइएगा। ज्वाइन हो जाएगा तो आप वहाँ पे कुछ भी क्वेश्चन कर सकते हो। बहुत सारे स्टूडेंट हैं, कोई ना कोई तो जवाब देगा ही, और मुझे वक्त मिलेगा तो मैं भी जवाब दूंगा। और इससे बड़ी ये बात है कि आप वहाँ से मेरे से पर्सनली मैसेज भी कर सकते हो, जहाँ तक होगा मैं आपको ज़रूर हेल्प करूँगा, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक तो बनता है ना, लाइक कीजिए, और सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कीजिए। आपका यहाँ पे सुबह सात बजे, सात ए एम या सुबह नौ ए एम और तीन बजे दिन में और शाम को सात बजे, ये चार टाइम आपका क्लास चल रहा है, ठीक है, चार टाइम आपका क्लास चल रहा है और पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपका सिलेबस कंप्लीट करूँ। ओके, तो दीजिए मुझे इजाज़त, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। That's all, thank you everyone, have a nice day.